हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है लर्निंग मंत्रा पर। मेरा नाम है लोकेश और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक नया सब्जेक्ट को शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है polity या राजव्यवस्था। तो राजव्यवस्था में आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है state. पूरा का पूरा सब्जेक्ट एक शब्द पर निर्भर करता है, राजव्यवस्था, जैसे राज्य की व्यवस्था, तो उसमें राज्य शब्द का क्या मतलब है, इसी से हर चीज़ को समझेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आप चाहें तो हमसे टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं और लर्निंग मंत्रा फॉर स्टूडेंट्स के नाम से हम सर्च कर सकते हैं, या फिर इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या है, सबसे पहला शब्द है polity या राजव्यवस्था। राजव्यवस्था मतलब राज्य की व्यवस्था। कुछ शब्द इसके लिए और इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे पहला शब्द है सिविक्स। कई सारी जगह पे इसको सिविक्स के रूप में संविधान की तरह पढ़ाया जाता है। दूसरा शब्द है, शब्द का नाम है political science. यूनिवर्सिटी कॉलेज में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो वहाँ पे कोई polity नहीं बल्कि political science पढ़ाई जाती है। political science का मतलब क्या है कि राज्य की व्यवस्था क्या है, राज्य किस व्यवस्था के साथ चल रहा है, उसके साथ उसके बारे में कैसे कैसे फिलोसफी, कैसे कैसे दर्शन हैं, उन सब दार्शनिकों के साथ इन सब चीज़ों को कनेक्ट किया गया है। ये जनरल एग्ज़ामों में नहीं पूछे जाते, जो भी Competitive एग्ज़ाम है उनमें ऐसी बातें नहीं आती, इसीलिए हम political science नहीं पढ़ेंगे। ना केवल संविधान में पढ़ना है, हमें राज्यों की व्यवस्था समझनी है और उसके साथ संविधान को अध्ययन करना है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला शब्द है, देखो सारा खेल शब्दों का है। पहला शब्द है राज्य की व्यवस्था। आज इस पूरे लेक्चर में केवल एक ही शब्द समझेंगे, वो है राज्य। उसी की उत्पत्ति, प्रकार, उसके परिभाषाएं क्या है क्या नहीं है, सभी की सभी चीज़ें यहीं से लिंक हो जाएगी पूरे सब्जेक्ट में। तो आप देखेंगे तो political science का जो पिता है उसको कहते हैं एरिस्टोटल, अरस्तु। देखो कई जगह आपने नाम अलग अलग मिलेंगे और राजा का नाम अलग होगा, ऐसे ही इंग्लिश में अलग और हिंदी में अलग। जैसे एक राजा है जिसका नाम है अलेक्जेंडर, अब उसको हिंदी में सिकंदर कहते हैं। बेसिकली क्या है, ऐसा हो सकता है कि पुराने समय में जब वो राजा हमारे यहाँ पे आते थे तो उनके नाम हमने अलग तरीके का नामकरण किया, यहाँ पर उसको अलग तरीके से बुलाया, इसीलिए उसके नाम दो दो चल रहे हैं। तो यूरोप में जिसको अलेक्जेंडर कहा जाता है उसको भारत में सिकंदर के नाम से जानते हैं। ऐसे ही एरिस्टोटल, तो एरिस्टोटल को भारत में अरस्तु के नाम से जाना जाता है। आइए उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। तो ये हैं अरस्तु जी, इनका ये एक स्टैचू है।
बेसिकली क्या है, एरिस्टोटल का जन्म हुआ था तीन सौ चौरासी बीसी में और 322 बीसी तक उन्होंने जीवन जिया। तो यूनान नाम का जो देश था उसके स्टेट्स में एक state था मकदूनिया, उस state में ये पैदा हुए थे। तो इन्होंने एक स्कूल वगैरह ही बनाया था। इनके जो गुरु थे उनका नाम था प्लूटो। प्लूटो नाम के एक बहुत महान फिलोसफर रहे हैं जो इनके गुरु होते थे। और इनका जो मतलब शिष्य था, बहुत इंपॉर्टेंट शिष्य दो थे, एक था थियोफ्रेस्टस और एक था सिकंदर। सिकंदर का नाम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा जाना जाता है। तो पूछ लिया जाता है कि सिकंदर का गुरु कौन था, तो उसका नाम था अरस्तु। इन्होंने जो भी चीज़ें लिखी हैं उनका बहुत सारे सब्जेक्ट जो ऊपर नाम लिखे हुए हैं, physics, biology, zoology, metaphysics, logic, ethics, ETC, जो भी नाम है, इन सब नाम के अलग-अलग सब्जेक्ट्स में इनके जो भी विचार थे वो आज तक जीवित हैं। तो बहुत ही महान प्राणी थे अरस्तु जी। इनको हमारे political science का पिता माना जाता है। तो आगे शुरू करते हैं। पहला शब्द है राज्य। देखो, हमें राज्य की व्यवस्था में दो शब्द समझने, पहला शब्द राज्य, दूसरा शब्द है व्यवस्था। उन्हीं को पूरा खोल के समझेंगे, पूरे के पूरे सब्जेक्ट की जड़ यहीं पर है। तो आइए शुरू करते हैं। देखो, राज्य की जो परिभाषा है, बेसिकली राज्य की ऐसी कोई परिभाषा नहीं है जिस पर डिस्प्यूट ना हो। हर किसी ना किसी परिभाषा पे कोई ना कोई डिस्प्यूट है। तो राज्य की जो सबसे ज़बरदस्त परिभाषा या जो सबसे आसान परिभाषा माने वो ये हो सकती है कि अगर किसी देश की ज़मीन के प्रति जनता के अंदर हम की भावना आ जाए, उसी को देश कह देते हैं। अब जैसे अगर भारतवर्ष की बात की जाए तो भारत में क्या था, जब तक भारत में अंग्रेज नहीं आए थे तब तक भारत कई अलग-अलग राज्यों में बटा हुआ था। भारत के अंदर ही कई देश चल रहे थे, अलग-अलग राजा होते थे, उनकी अलग-अलग प्रजा होती थी और वे उन्हीं को कंट्रोल करते थे। फिर बाद में भारत के अंदर अंग्रेज आए, उन्होंने भारत के जनता पर अत्याचार किए और जनता ने जो नेशनल मूवमेंट किए, मतलब राष्ट्रीय आंदोलन किए, उन राष्ट्रीय आंदोलनों में उन्होंने एकजुट होकर अंग्रेजों का सामना किया। तो हमारे देश में जनता एक होगी, एक साथ होगी, इसी को कहा गया हम की भावना। तो भारत को भारत बनाने का जो श्रेय दिया जाता है वो दिया जाता है नेशनल मूवमेंट्स को, क्योंकि उन्होंने भारत की जनता में हम की भावना पैदा की कि अंग्रेजों की तरफ उन्होंने आवाज़ उठाई कि हमारे देश को छोड़ के निकलो। ये जो हम की भावना थी ये नेशनल मूवमेंट से पैदा हुई। किसी भी राज्य को राज्य बनाए रखने के लिए जनता के अंदर हम की भावना होनी चाहिए कि ये हमारा देश है, हम यहाँ के लोग हैं। ये आपके मेन पॉइंट है कि भाई हम की भावना के बगैर देश नहीं बन सकता। तो नेशनल मूवमेंट ने भारत को भारत बनाया। अगली जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए वो है ओरिजिन ऑफ the state, राज्य की उत्पत्ति हुई क्यों।
देखो क्या है बेसिकली, सबसे पहले जब दुनिया शुरू हुई होगी तो पॉपुलेशन बहुत कम रही होगी। पॉपुलेशन कम थी, इंसान भाई क्या करता था, खाना बहुत ज़्यादा होगा, अब जंगल होंगे बहुत सारे, फल फ्रूट होंगे, और इंसानों के पास खाने की कमी नहीं थी ज़्यादा, और इंसान एकजुट हो गए रहते थे क्योंकि उनको एक दूसरे की रक्षा करनी थी, सोसाइटी बनानी थी। तो एक तो इंसान सामाजिक प्राणी एक साथ रहता, ऊपर से उनको ये भी डर था भाई कोई जानवर ना खा ले, तो वे जुट में रहते थे। अब पूरा ग्रुप बना के रहेंगे तो ऑब्वियसली उनको इतनी दिक्कत नहीं आएगी। स्टार्टिंग में जो बात थी वो थी कि भाई पॉपुलेशन कम थी और खाना ज़्यादा था, तो किसी बात का झगड़ा नहीं था, सब मिल बांट के खा लेते थे। अब दो आदमी खड़े हैं, एक पेड़ है भाई, उस पर फल लदे हुए हैं। अब एक आदमी कहता है पूरा पेड़ मेरा है, दूसरा कहता है भाई तू भी खा ले, मैं भी खा लूँगा, इसी की चिंता कर रहा है, ठीक है। तो बात यह है कि खाने के ऊपर झगड़ा बेसिकली नहीं था। समय बदला तो पॉपुलेशन होगी ज़्यादा और खाना रहने वाला कम, संसाधन कम हो गए, तो इंसानों ने कहा भाई अब झगड़ा होने लगा एक चीज़ के ऊपर, लाडू चार खाना वाले दस, तो सीधी बात है झगड़ा होगा। तो आपस में एक दूसरे के साथ झगड़ा होने लगा। अब झगड़ा होने लगा तो इसीलिए इंसानों ने एक व्यवस्था बनाई। भाई एक ताकतवर से आदमी ने कहा भाई कि कोई चिंता ना, हम इंसान है, भगवान ने दिमाग दिया है, हम लड़ क्यों रहे हैं, तो हम एक काम करते हैं, हम शांति से मिल बांट के खा लेते हैं, ठीक है। अब मिल बांट के खाएंगे तो अब ये कौन डिसाइड करेगा कि भाई मिल बांट के ही खाया जाए आराम से, तो कोई कमज़ोर इंसान को ऐसी ताकत दे देंगे भाई बांटने की, तो उससे सब छीन लेंगे। तो इसीलिए एक ताकतवर इंसान को चुना गया भाई आप सब में बांट दिया करो। फिर धीरे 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 वो एक सिस्टम बनता गया। वो कबीला था, कबीले का एक कबीलदार बना, उसको हेड मिला, धीरे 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 वो एक राजा बन गया। अब राजा भी फिर क्या करने लगा, राजा भेदभाव करने लगा। जो राजा था वो अपनी अपने रिश्तेदारों को, दोस्तों को, जानकारों को ज़्यादा चीज़ें सुविधा देता था और जो नॉर्मल जनता होती उसको नहीं देता था। इसी भेदभाव ने दुनिया में क्रांतियों को जन्म दिया, राजतंत्र जैसी व्यवस्थाएं लोकतंत्र में परिवर्तित हुई और दुनिया को नई नई व्यवस्थाएं मिली, ऐसे राज्य शुरू हुए और बदले। इसके बाद क्या है, जैसे हमें जो अगली चीज़ समझनी है वो है element of a state, राज्य के तत्व क्या है, राज्य बनता कैसे है। तो बेसिकली राज्य के चार तत्व माने जाते हैं। सबसे पहला तत्व है भूभाग या लैंड। कोई भी देश है उसका एक पर्टिकुलर लैंड होना चाहिए, जैसा कि map में दिखाया गया है। दूसरा पॉपुलेशन, तो उसकी गिनी गिनाई जनता होनी चाहिए भाई। जैसे भारत की एक सौ सैंतीस करोड़ जनता है तो पॉपुलेशन उसको, उसके अंदर रहने वाले लोग होने चाहिए। तीसरा, ये जो जनता नहीं, ये तो बहुत शरारती तत्व टाइप की होती है, ऐसे मानती नहीं आराम से। तो इस जनता को कंट्रोल करने के लिए एक government होनी चाहिए जिसके पास ताकत होती है कानून की, लॉ की, और ये कानून नाम की चाबुक से जनता को कंट्रोल करती है।
फॉर एग्जांपल जैसे दुनिया में आज के दिन कोरोना वायरस फैला, अब फैलने के बाद पता चला भाई ये आदमियों से आदमी में आपस में फैल जाता है, तो इसके लिए मास्क वगैरह सैनिटाइज़र वगैरह तो रूल बना दिया भाई सब मास्क लगाएंगे। ऐसे ही चोरी करते हैं तो भाई इसके लिए सज़ा रख दी। तो ज़रूरत के हिसाब से अलग अलग, जैसे रेड लाइट क्रॉस करते तो रेड लाइट के लिए जुर्माना, तो ज़रूरत के हिसाब से कानून बनते हैं। तो क्या है वो कानून के डर से जनता कंट्रोल में रहती है। तो अब आखिरी जो चीज़ सर राज्य को बनाने के लिए चाहिए वो है संप्रभुता या प्रभुसत्ता, sovereignty कह देते हैं। इसका मतलब होता है ये जो सरकार है ना, इस सरकार के पास ताकत हो निर्णय लेने की कि क्या होगा देश में, अंदर क्या होगा बाहर क्या होगा, ये निर्णय लेने की ताकत सरकार के पास। जैसे भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 8 नवंबर 2016 को भाई भाषण दिया कि भाई आज रात 12 बजे से पाँच सौ हज़ार के नोट बंद किए जाते हैं, और उन्होंने जो कानून बनाया, जो बात कही, वो एग्जैक्टली रात को 12 बजे लागू होगी। तो इस तरीके से सरकार जो चाहे निर्णय ले सकती है। इसकी बजाय आप या हम खड़े होकर कह दे आज रात 12 बजे से 50 का नोट बंद करते हैं, तो कुछ बंद नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि हमारे पास कोई ताकत नहीं निर्णय लेने की। तो हमारी सरकार जो निर्णय लेती है, किसके साथ हमें अच्छे संबंध रखने हैं, किसके साथ बुरे रखने हैं, किसके साथ क्या चेंज करना है, कैसी नीति अपनानी है, कैसे व्यापार करना है, सब सरकार डिसाइड करती है। प्रभुता, संप्रभुता या प्रभु सत्ता आप समझ गए होंगे। अगर आपसे पूछ ले कि इन चार तत्वों में से सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है sovereignty, क्योंकि ताकत निर्णय लेने की ही सबसे इंपॉर्टेंट मानी जाती है। तो जो government है, सरकार है, अगर वो निर्णय ही नहीं ले पाएगी तो कोई फ़ायदा नहीं है। अगली जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए, जैसे ये चार तत्व, ये चारों तत्व मस्ट हैं, मतलब अगर इनमें से एक भी तत्व ना हो तो देश नहीं बना सकता। तो सबसे पहले ज़मीन चाहिए, उसके बाद पॉपुलेशन चाहिए, उसके बाद जैसे इंडियन government है, भारत सरकार है, ऐसे ही और भारत के पास सभी निर्णय लेने की ताकत हो कि हमें किस देश के साथ कैसा बिहेव करना है, कैसी लड़ाई लड़नी है, देश के अंदर कौन सा कानून लागू करना है, कब लागू करना है, कब क्या चेंज करना है, वो सब सरकार डिसाइड कर सके। तो ये चार तत्व हैं। पूरी की पूरी polity में इन चार तत्वों की बहुत वैल्यू है। जब भी हम आगे चीज़ें समझेंगे तो उसमें इन सब चीज़ों का बहुत जिक्र होगा, तो इन चीज़ों को बहुत अच्छे से समझ लेना है। अब भारत का मैप देख के एक चुटकुला याद आया। एक बार एक छोरा हुआ है, वो चला जाए इंटरव्यू देने। इंटरव्यू देने जावा है तो जो इंटरव्यूअर वो है वो भारत का मैप लेके बैठा हुआ है। भारत का मैप लेके बैठा होता है तो भाई जो भी आता है उसे पूछता है, नू बेटा कि इसमें दिल्ली कड़ा है, खाली मैप। अब बेचारा देखा है भाई ना पता दिल्ली कहाँ है, तो उन्हें फैल कर दे, वापस चला दे भाई। ऐसे करते करते उसने दस पंद्रह बीस पच्चीस बालक आउट कर दिए। आउट करे तो जो बाहर थे वो सब जाकर बताओ भाई क्या होया, क्या पूछा है, नू नू पूछा भाई, नू बता भारत के मैप में दिल्ली कड़ा है। वो जो छोरा जा रहा था इंटरव्यू देने, उन्हें बेरा था दिल्ली कड़ा है।
ये बात ये आई, उसका नंबर आया। जो इंटरव्यू था उसने सोची यार क्या करें, कोई भी आए नहीं भर रहा ना कोई बताता कुछ। तो उसने सोचा चल क्वेश्चन चेंज करके देख लेते हैं। तो उसने कहा नो बता बेटा, इस मैप में गंगा नदी कड़ा है। वो फंसेगा उन गंगा नदी बेरा नहीं, तो उन्होंने बोला गंगा में डूब कर मरा दिल्ली पूछ लेना यार री। अगली जो चीज़ हमें समझनी है, राज्य के अंदर हमने देखी थी सरकार, government, और सरकार बनाती है कानून। तो सरकार के कितने ऑर्गन होते हैं? सरकार के बेसिकली तीन ऑर्गन होते हैं, तीन होते हैं, चार माने जाते हैं। समझेंगे चौथा क्या माना जाता है। तो सरकार के तीन अंग कौन से हैं? पहला सरकार का अंग उसको कहते हैं लेजिस्लेटिव, मतलब विधानपालिका। इसका काम क्या होता है? इसका काम केवल कानून बनाना होता है। ये इसका एक ही काम है, बैठ के ये सोचना कि ऐसा कौन सा अच्छे से अच्छा कानून बनाया जाए कि हमारी जनता को बहुत फ़ायदा हो। तो इनमें कौन इंक्लूड है? तो पहले जैसे हमारे देश की पार्लियामेंट, संसद, और दूसरी है लेजिस्लेटिव असेंबली, विधानसभा। ये दो ऐसी जगह है जहाँ पर केवल कानून ही बनाए जाते हैं। आप जब भी संसद में राज्यसभा, लोकसभा के बारे में कुछ देखेंगे, वहाँ पे आपको देखेंगे आदमी बहस कर रहे होते हैं, अलग अलग कानून बनाते हैं, भाई ये कानून बना दिया हमने, ये कानून बंद कर दिया, ये चालू कर दिया, ये नया कानून लागू करेंगे, कब से करेंगे, ये सब चीज़ें लेजिस्लेटिव करता है। दूसरा जो अंग है उसको कहते हैं एग्जीक्यूटिव, कार्यपालिका। अगर आपसे पूछा जाए कि सरकार का सबसे बड़ा अंग कौन सा है, तो सरकार का सबसे बड़ा अंग है उसका नाम है एग्जीक्यूटिव, कार्यपालिका। करती क्या है? इसका काम है जो कानून बना दिया उस कानून को लागू करती है। अब कानून को लागू करती है तो लागू करने वाला कौन है? भारत का प्रधानमंत्री हमारे देश के राष्ट्रपति को सलाह देता है और उसके नाम से कानून लागू होते हैं। तो कानून लागू होते हैं केंद्र सरकार में राष्ट्रपति के नाम से, और राज्य सरकार में गवर्नर या राज्यपाल के नाम से कानून लागू होता है। सरकार का तीसरा इंपॉर्टेंट है उसको कहते हैं जुडिशरी। जुडिशरी का मतलब न्यायपालिका। अब इस न्यायपालिका में क्या है, इसका क्या काम है? तो इसका सबसे पहला काम है वो जो कानून बन गया उस कानून की रक्षा करना, मतलब उसके साथ कोई छेड़छाड़ ना करे। दूसरा कानून, अब क्योंकि जन पूरी न्यायपालिका जनता है, जनता आपस में लड़ती भिड़ती भी रहती है, तो जनता के लिए न्याय करना, जनता आपस में लड़े भिड़े ना, उसको रोकना, कंट्रोल करना। और तीसरा है कानून की व्याख्या करना। व्याख्या करने का मतलब है जैसे मान लो एक शब्द के कई मतलब हो सकते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट भारत में ये बताता है कि किस शब्द का हम कानून में क्या मतलब लेके चलेंगे। तो हमारा जो जुडिशरी है इसमें कौन कौन इंक्लूड हैं, तो सबसे पहले supreme court, high court, district court, ये सब हमारे मतलब जुडिशरी के ऑर्गन हैं।
सरकार का जो चौथा अंग माना जाता है उसको कहते हैं मीडिया। जो भी मीडिया है वो क्या करती है, सरकार के जो भी कारनामे हैं, या अच्छे हैं चाहे बुरे हैं, उनको जनता के सामने पेश करती है। तो जनता के प्रेशर की वजह से सरकार अपने काम करने के लिए बाध्य हो जाती है। तो जैसे आप देखेंगे भारत के बहुत अमीर आदमी या कोई बहुत बड़े आदमी ऑफिसर हैं, वे कभी भी शायद जेल में ना जा पाते अगर कहीं ना कहीं मीडिया ने उनको मतलब हाईलाइट नहीं किया होता। बहुत सारे ऐसे इंसान हैं जो मतलब कुछ भी खरीद सकते थे, ठीक है। तो जनता को देखने दिखाने के बाद मीडिया के प्रेशर की वजह से उनके ऊपर कार्रवाई हुई, आज के दिन वे जेल में हैं। ये एक बड़ा रोल माना जाता है, इसीलिए fourth pillar of our government किसे कहते हैं, तो वो है मीडिया। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा जाता है। संप्रभुता या प्रभु सत्ता को हमने पहले भी समझ लिया था। तो संप्रभुता का मतलब कानून निर्णय बनाने की शक्ति, निर्णय आप ले पाएँ। और दो प्रकार की होती है, एक होती है आंतरिक संप्रभुता, एक होती है बाहरी संप्रभुता। एक हमारे देश में क्या होगा वो डिसाइड करना, दूसरा हमारा देश किसके साथ कैसे संबंध रखेगा किसी देश के साथ, तो वो डिसाइड करना। देखो क्या है, political science में राज्य का मतलब देश होता है। हम यहाँ पे state हरियाणा सरकार की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आप समझेंगे तो राज्य जो है बेसिकली हरियाणा सरकार है, तो हरियाणा के पास भूभाग भी है, पॉपुलेशन भी है, सरकार भी हरियाणा सरकार, निर्णय लेने की शक्ति भी है, लेकिन निर्णय लेने की शक्ति है केवल आंतरिक। हरियाणा के सीएम केवल हरियाणा में ये डिसाइड कर सकते हैं कि अंदर क्या होगा, हरियाणा किस देश के साथ कैसे निर्णय रखेगा, कैसे संबंध रखेगा, वो डिसाइड करती है केंद्र सरकार। तो अगर किसी देश के पास अपनी सभी ताकतें हैं, संप्रभुता है, तो वो देश को देश माना जाता है। अब अगली जो चीज़ है वो है राज्य के प्रकार, टाइप्स ऑफ स्टेट्स। तो राज्य कितने प्रकार के होते हैं? देखो राज्य मेनली दुनिया में दो प्रकार के होते हैं। पहला राज्य का प्रकार उसको कहते हैं ethnic state, मतलब नरजातीय राज्य। अब जो जनता थी, जैसे पब्लिक है, बहुत टाइप की जनता है, उनमें से इकट्ठे कौन रहते हैं? वे इंसान इकट्ठे रहेंगे, या तो वे एक ही धर्म मानते सबके सब, या वे एक ही प्रजाति के हैं, एक ही रेस के हैं। जैसे हमारे दुनिया में कई प्रजातियां हैं, जैसे मंगोलाइड, कॉकेशाइड, निग्रोइड, ऐसे प्रजातियां हैं। तो उसमें से सेम दिखने वाले सभी, जैसे आप कहीं जाएंगे, जैसे इंग्लैंड आप गए तो सब के सब लंबे लंबे गोरे गोरे मिलेंगे, वे है कोकेशॉइड प्रजाति के। तो ऐसे वो सब एक ही साथ रह रहे हैं, उन्होंने सब ने मिल गए एक ही, अब देखने में सब एक जैसे हैं, सबने मिल के एक ही जगह पर रहना शुरू कर दिया, वहीं पर सिस्टम बना लिया।
तो रेस एक है, वे सभी के सभी क्रिश्चियन धर्म को मानते हैं, ईसाई धर्म को मानते हैं। तीसरा, वे सभी के सभी अंग्रेजी बोलते हैं, फ्रेंच बोलते हैं, जर्मन बोलते हैं। तो बेसिकली क्या है, ethnic state का मतलब जहाँ पर जो जनता है वो किसी रिलीजन, रेस या लैंग्वेज के आधार पर एक साथ रह रही है, वे सब एक जैसे हैं, एक जैसा धर्म मानते हैं, एक जैसी भाषा बोलते हैं, इसीलिए इकट्ठे हैं, उसको राज्य कह देते हैं। वैसे राज्य कहते हैं ethnic state. जितने भी देश है, जैसे जर्मनी, तो जर्मन भाषा बोलते हैं, कोकोसाइड प्रजाति के हैं, क्रिश्चियन धर्म को मानते हैं, ऐसे टाइप में। तो वो चीज़ आप समझ गए होंगे। दूसरा है composite culture का देश। इसका मतलब जिसमें कई धर्मों के, कई प्रजातियों के और कई भाषाओं के लोग रहते हों, जैसे अपना प्यारा भारत, जैसे United States of America. America में भी कई जाति, धर्म, भाषाओं के लोग रहते हैं। आज के दिन सच्चाई ये है कि दुनिया की लगभग हर देश composite culture के देशों में कन्वर्ट हो रहे हैं, क्योंकि आज के दिन आदमी दुनिया एक गांव की तरह हो गई है, यहाँ से वहाँ आना जाना आसान हो गया है। दूसरा आदमी बहुत सारे जॉब कर रहे हैं तो उसी देश की नागरिकता उनको मिल जाती है। तो इस वजह से हर देश में लगभग हर धर्म, भाषा, जाति के लोग आजकल मिलने लग गए हैं। तो लगभग दुनिया आज के दिन composite culture की तरफ चल रही है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो आज के सेशन को समाप्त करते हैं। I think आपको state, राज्य के बारे में ठीक ठाक बात समझ में आ गई होगी। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सभी आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आपको मिल जाए। आज का कार्यक्रम समाप्त करते हैं। तो क्या मैं आपको समझा पाया?